Hello everyone students, in this video we will study class 5th. अब बच्चों ऐसी ही एक स्टोरी है जिसमें एक बुजुर्ग कबूतर छोटे कबूतरों से कुछ करने के लिए कहते हैं, लेकिन वो बड़े कबूतर की बात नहीं मानते और कैसे प्रॉब्लम में फंस जाते हैं। तो इस स्टोरी को पढ़ेंगे। डीप इन ए फॉरेस्ट, एक घने जंगल में, stood a very tall tree, एक बहुत बड़ा पेड़ था। Its leafy branches spread out like strong arms, इसकी जो शाखाएँ थी वो इतनी स्ट्रॉन्ग थी जैसे कि भुजाएँ हों, चारों तरफ फैली हुई थी। This tree was the home of a flock of wild geese, ये जो पेड़ था वो जंगली गीज होते हैं, पक्षी होते हैं, उनके एक समूह का घर था। दे फेल्ट सेफ देयर, उन्हें लगता था कि वो वहाँ पर सेफ हैं, सुरक्षित हैं। One of the geese was a wise old bird, उनमें से जो एक गीज पक्षी था वो बहुत ही बुद्धिमान था लेकिन बहुत ओल्ड था। He noticed a small creeper at the foot of the tree, उसने एक छोटी सी क्रीपर बोलते हैं बच्चों बेल को, उसने एक छोटी सी बेल को उस पेड़ की जड़ों पर देखा। He spoke to the other birds about it, उसने इसके बारे में दूसरी बर्ड से कहा, अपने साथ के पक्षियों से कहा। Do you see that creeper, क्या तुम उस क्रीपर को देखते हो, तुम्हें दिखाई देती है? ही सेड टू देम, उसने उनसे कहा, लेट अस डिस्ट्रॉय इट, हमें ये नष्ट करनी होगी। Why must we destroy it, asked the geese in surprise. अब उस दूसरे पक्षी ने सरप्राइज में पूछा कि हमें इसे क्यों नष्ट करना चाहिए। इट इज़ सो स्मॉल, ये तो बहुत छोटी है। What harm can it do, ये हमें क्या नुकसान कर सकती है। My friends, replied the wise old bird, उस बुद्धिमान बूढ़े पक्षी ने उत्तर दिया कि मेरे मित्र, that little creeper will soon grow, कि वो जो छोटी सी क्रीपर है वो जल्दी ही बड़ी हो जाएगी। As it creeps up this tree, और जैसे ही यह इस पेड़ पर ऊपर रेंगेगी, चढ़ेगी, it will become thick and strong, तो ये बहुत मोटी हो जाएगी और मजबूत हो जाएगी। What of that, asked the geese, अब उस दूसरे पक्षी ने कहा तो क्या हुआ। What harm can a creeper do us, एक क्रीपर, एक बेल हमें क्या नुकसान कर सकती है। डोंट यू सी, क्या तुम नहीं देखते, रिप्लाइड द वाइज बर्ड, उस बुद्धिमान पक्षी ने कहा, with the help of that creeper, कि उस क्रीपर की सहायता से, it will be possible for someone to climb this tree, कि किसी को भी इस पेड़ पर चढ़ना, कि किसी को भी इस पेड़ पर चढ़ना बहुत ही आसान हो जाएगा। A hunter can come up, कि एक शिकारी यहाँ आ सकता है, एंड किल अस ऑल, और हम सबको मार सकता है।
Well there is no hurry, कहता है ठीक है, कोई जल्दी नहीं है। दे रिप्लाइड, दूसरे पक्षी ने कहा, the creeper is very small, कि ये जो बेल है अभी बहुत छोटी है। It would be a pity to destroy it now, कि इसे अभी ख़त्म करना अच्छा नहीं होगा। Destroy the creeper while it is still young, the old bird advised. उस बूढ़े पक्षी ने उन्हें सलाह दी कि अभी ये छोटी है तो इसे डिस्ट्रॉय कर दो। Now it is tender, यह बहुत कोमल है, and you can cut it easily, और तुम इसे बहुत ही आसानी से काट भी सकते हो। Later it will become hard, बाद में तो ये बहुत ही सख्त हो जाएगी। You will not be able to cut it, और तुम इसे फिर काट नहीं पाओगे। We will see, हम देखेंगे। We will see answer the birds, उन बर्ड्स ने आंसर दिया कि हम देख लेंगे। But they did not destroy that creeper, लेकिन उस क्रीपर को उन्होंने ख़त्म नहीं किया। They forgot the wise old bird's advice, अब वे उस बूढ़े पक्षी की जो एडवाइस दी थी उसे भूल गए। एज द क्रीपर ग्रू, जैसे ही वो बेल बड़ी हो गई, ग्रो कर गई, it began winding its way up the tree, इसने उस पेड़ पर अपना रास्ता बनाना शुरू कर दिया, यानी कि वो उस पेड़ के चारों तरफ लिपटने लगी। Stronger and stronger it became, और ये दिन प्रतिदिन बहुत ही मजबूत होती चली गई। Until it was as strong as a thick rope, जब तक कि ये एक रस्सी के समान स्ट्रॉन्ग ना हो गई, ये बहुत ही मजबूत हो गई। One morning when the geese had gone out in search of food, एक सुबह जब सभी पक्षी खाने की तलाश में बाहर गए हुए थे, a hunter came to the forest, एक शिकारी जंगल में आया। So this is where the wild geese live, he said to himself, उसने अपने आप से कहा अच्छा तो ये वो जगह है जहाँ पर सारे जंगली बर्ड रहते हैं। When they come back in the evening I shall catch them, जब वो शाम को वापस आएंगे तो मैं उन्हें आसानी से पकड़ लूँगा। The hunter climbed up the tree, वो शिकारी उस पेड़ पर चढ़ गया। With the help of the creeper, उस क्रीपर की मदद से। He got to the top and spread his net there, वह उस पेड़ की चोटी पर पहुंच गया और उसने चारों तरफ नेट फैला दिया, जाल को फैला दिया। Then he climbed down and went away, और तब वह नीचे उतर आया और चला गया। इन द इवनिंग, अब शाम में, द गीज रिटर्न होम, शाम को सारे पक्षी वापस आते हैं। They did not notice the net, उन्होंने उस नेट का ध्यान नहीं दिया। As they flew into the tree, और जैसे ही वो पेड़ पर उड़कर चढ़े, दे वर ट्रैप्ड, वो उस जाल में फंस गए। They struggled hard to get out, उन्होंने बहुत ही संघर्ष किया उस नेट से बाहर आने के लिए, बट कुड नॉट, लेकिन नहीं आ सके। Help help cried the geese, सारे गीज चिल्लाए कि मदद करो। We are caught in the hunter's net, कि हम इस शिकारी के जाल में फंस चुके हैं। Oh what shall we do, अब हम क्या करेंगे। अब गीज कहते हैं आपस में कि हम क्या करेंगे, हम इस नेट में फंस चुके हैं। Don't make a fuss now said the wise old bird, उस वाइज ओल्ड बर्ड ने कहा कि आप परेशान क्यों होते हो। लॉन्ग एगो, जब मैंने कहा था बहुत टाइम पहले, टू डिस्ट्रॉय द क्रीपर, इस क्रीपर को नष्ट करने के लिए, बट यू डिड नॉट, लेकिन तुमने तो सुना ही नहीं। नाउ सी, और अब देखो, व्हाट हैज़ हैपेंड, कि क्या हुआ। Tomorrow morning the hunter will come back, कि कल सुबह को वो शिकारी आएगा, एंड किल अस ऑल, और हम सभी को मार देगा। वी वर फुलिश, हम मूर्ख थे। वेप्ट द बर्ड्स, वो पक्षी रोने लगे। वी आर वेरी सॉरी, हम क्षमा मांगते हैं। We did not listen to you, हमने आपकी बात को नहीं सुना। Please tell us what to do, अब हमें कृपया बताएं कि हम क्या करें। देन लिसन केयरफुली, तो ठीक है अब ध्यान से सुनो। रिप्लाइड द वाइज बर्ड, उस बुद्धिमान बर्ड ने कहा। When the hunter comes you must all pretend to be dead, जब शिकारी तुम्हारे पास आए तो सभी मरने का बहाना करना, ऐसा दिखाना कि आप मर चुके हो। जस्ट लाई स्टिल, और बिल्कुल ऐसे ही लेटे रहना। The hunter will not harm dead birds, शिकारी कभी भी जो मृत बर्ड्स होती हैं, मरी हुई बर्ड्स होती हैं, उन्हें नुकसान नहीं करेगा। He will throw us to the ground, हमें वो ग्राउंड में फेंक देगा। It will then be easy for him to climb down, और तब उसके लिए नीचे उतरना आसान हो जाएगा। कलेक्ट द डेड बर्ड्स, उन डेड बर्ड्स को इकट्ठे करने में, एंड टेक देम होम, और उन्हें घर ले जाएगा। When the last of us has been thrown down, जब हम में से लास्ट बर्ड नीचे फेंकी जाएगी, we must quickly get up, तो हम जल्दी से उठेंगे, यानी कि हमको जल्दी से उठ जाना चाहिए, एंड फ्लाई अवे, और तब हम उड़ जाएंगे। इन द मॉर्निंग, और सुबह को, the hunter came to the tree, शिकारी उस पेड़ के पास आया, एंड क्लाइम्ड अप, और उस पेड़ पर चढ़ गया। He looked at the geese in the net, उसने उस नेट में, उस जाल में उन पक्षियों को देखा। दे आर ऑल डेड, वे सभी मरे हुए हैं। ही मटर्ड टू हिमसेल्फ, वो अपने आप से बड़बड़ाया, अपने आप से कहा। He threw them out of the net one by one, उसने एक एक करके उस जाल से सभी बर्ड्स को नीचे फेंक दिया। The birds lay still until the last one had been thrown down, सारे पक्षी तब तक ऐसे ही लेटे रहे जब तक कि उस नेट से जो लास्ट बर्ड्स थी उस नेट से फेंकी गई। देन ऑल एट वंस, और तब सभी एक साथ अचानक, दे गॉट अप, वो उठ गए, फ्लैप्ड देयर विंग्स, अपने पंखों को फड़फड़ाया, एंड फ्लू अवे, और उड़ गए।
The hunter was taken by surprise. अब उस शिकारी को बहुत ही आश्चर्य हुआ। From the top of the tree he watched all the geese fly away. उसने उस पेड़ की चोटी से देखा कि सारे गीज पक्षी उड़ चुके हैं। सो स्टूडेंट्स, ये स्टोरी थी इस पार्ट की। हमें कभी भी बड़ों की बातों को अनसुना नहीं करना चाहिए, उनका कहना मानना चाहिए। नाउ अब देखेंगे न्यू वर्ड्स जो इस चैप्टर में आए। फर्स्ट है गीज। गीज किसको कहते हैं? Plural for goose. Goose bird होते हैं, उनका प्लूरल जो है वो गीज होता है। लार्ज वेब फुटेड बर्ड, जिनके बड़े बड़े जाल जैसे फुट होते हैं उस बर्ड को गीज कहते हैं। क्रीपर होता है एक plant that need support to grow, जिसे बढ़ने के लिए किसी की सपोर्ट की ज़रूरत होती है। Usually along a wall और अ ट्री, अधिकतर किसी भी दीवार की या किसी पेड़ के सहारे की ज़रूरत होती है। वाइंडिंग बोलते हैं गो इन सर्कुलर, किसी भी सर्कुलर में में जाना, लगातार चलना, स्पाइरल कोर्स। नेक्स्ट है muttered, spoken in a low tone, धीमी आवाज़ में बोलना। फ्लैप्ड बोलते हैं move wings up and down, wings को, पंखों को ऊपर नीचे करना। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.